नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश राम आदित्य स्वागत करता हूं आपका Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। दोस्तों, cg tet के तहत आज हमारा विषय रहेगा साइंस, और इसी साइंस के अंतर्गत हम पढ़ेंगे ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज। तो आज का हमारा विषय रहेगा मानव स्वास्थ्य, और मानव स्वास्थ्य के तहत ध्यान रखिएगा किन किन पोषक तत्वों को अव-, की आवश्यकता होती है, इसको भी हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मानव में होने वाले प्रमुख बीमारियों के बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन हम यहाँ पर प्रारंभ करेंगे मानव की बीमारी से। ध्यान रखिएगा स्वास्थ्य, ठीक, स्वास्थ्य कैसी दशा है? जब हमारे शरीर के सभी अंग अपने अपने निर्धारित कार्य को करते हैं तो उस हम दशा को हम क्या कहेंगे? स्वस्थ दशा। या हम ये कहेंगे जब हमारे शरीर को संपूर्ण पोषक तत्व प्राप्त होते रहता है और उस पोषक तत्व के कारण हमारे शरीर जो है अपना मेटाबॉलिज्म को मेंटेन करके रखता है, सभी अंग जो है अपने ठीक है फंक्शन को करते रहते हैं, और यही दशा को हम स्वास्थ्य की दशा कहते हैं। मगर क्या होता है, ठीक, कई कारणों से, चाहे वो अंतर्जनित कारण हो या बहिर्जनित कारण हो, कई कारणों से व्यक्ति का जो शरीर के कुछ अंग जो है ठीक वो ठीक से काम नहीं करते हैं, और इसी दशा को हम बीमारी कहते हैं, डिजीज कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, बीमारी कैसी दशा है? बीमारी एक ऐसी दशा है जिसमें हमारा शरीर का वह अंग या कोई भी एक निर्धारित अंग अपने निर्धारित कार्य को करने में सफल नहीं होता, या उसकी जो फंक्शनैलिटी है वो कम हो जाती है, प्रभावित हो जाती है। तो आज हम इन्हीं चर्च, इन्हीं बिंदुओं पर चर्चा करेंगे और सबसे पहले हम बीमारियों के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम रोग के बारे में पढ़, पढ़ लेते हैं। What is meant by disease. तो जैसा कि अभी हमने चर्चा किया, ठीक, जैसे कि मान लीजिए, ठीक, मेरा मान लीजिए मस्तिष्क ही है, और मस्तिष्क में भी ध्यान रखिएगा बहुत सारे आपके ऑर्गन्स हैं, ठीक, बेसिक पार्ट्स होते हैं। ऑर्गन्स तो मस्तिष्क एक ही ऑर्गन है, लेकिन इसके अंदर बहुत अलग-अलग पार्ट्स हैं। पार्ट्स कहने का मतलब जैसे fore brain, mid brain, hind brain, cerebellum, thalamus, hypothalamus, ये सब कहाँ पर हैं? हमारे दिमाग के अंदर, हमारे मस्तिष्क के अंतर्गत है। लेकिन ध्यान रखिएगा इनमें से कोई भी एक अंग किसी न किसी माध्यम से प्रभावित हो जाए या प्रभावित हो जाए, ध्यान रखिएगा अफेक्टेड हो जाए, तो ये क्या करेगा, ये अपने काम को ठीक से नहीं करेगा, और जब ये ठीक से काम नहीं करेगा तो इसी दशा को बीमारी कहेंगे, इसी दशा को रोग कहेंगे। एक तो ये हो गया। दूसरा होता है ठीक बाहरी किसी कारक के कारण, जैसे कि बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, अगर उसके भी कारण हमारे शरीर में कोई भी ऐसी दशा क्रिएट होती है जिसके कारण हमारा शरीर जो है ठीक से फंक्शन नहीं कर पाता, तो अब हम उसको भी रोग कहते हैं। आया समझ में? यानी अंतर्जनित हमारे अंदर के कुछ मेटाबॉलिज्म में गड़बड़ी के कारण भी बीमारियां होती है, ठीक, जैसे कि डायबिटीज़, इसमें कोई बैक्टीरिया वायरस नहीं रहता, वो हमारे अंदर से होती है, ठीक है, हमारे ठीक दैनिक, दैनिक दिनचर्या कहना चाहिए, जीवन शैली के कारण हम जो है अपने शरीर को ठीक से ध्यान नहीं रखते, इसलिए हमको बहुत सारी बीमारियां होती है।
और बहुत सारी बीमारियां होती है बाहरी कारकों के कारण। तो आज हम दोनों चीज़ों की चर्चा करेंगे। चलिए अब हम यहाँ पर एक फ्लो चार्ट के माध्यम से हम समझ समझ लेते हैं कि बीमारी कैसा कैसा होता है, किस किस माध्यम से इसको हम जानने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले देखिएगा, हेडिंग आप रखिएगा मानव रोग, ह्यूमन डिजीज। चलिए दोस्तों, अब हम मानव रोग के बारे में देख लेते हैं कि मानव को जो रोग होते हैं उन रोगों को हम किस प्रकार से, ठीक है, डिवाइड करते हैं, यानी किस किस श्रेणी में रखते हैं। तो सबसे पहले हम ह्यूमन डिजीज की चर्चा कर लेते हैं। क्या चीज़ की चर्चा करते हैं? ह्यूमन डिजीज की। तो जो मानव रोग होते हैं ये दो दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है जन्मजात, दूसरा होता है अर्जित। अर्थात वह रोग जो हमको जन्म से प्राप्त होता है उसी रोग को हम जन्मजात रोग कहते हैं, और वह रोग जो जन्म लेने के बाद, ठीक है, बाकी किसी भी कारण से हमको प्राप्त होता है उसको हम अर्जित रोग कहते हैं। इसको हमको आगे पढ़ना है, ठीक है। अब हम जन्मजात रोगों के कुछ प्रमुख उदाहरण देख लेते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर हीमोफीलिया का उदाहरण लेते हैं। हीमोफीलिया, ध्यान रखिएगा, हीमोफीलिया। दूसरा हम थैलेसीमिया का भी उदाहरण ले लेते हैं, थैलेसीमिया, ध्यान रखिएगा, हीमोफीलिया और थैलेसीमिया। हीमोफीलिया एक ऐसी बीमारी होता है जिसमें व्यक्ति के शरीर में, ध्यान रखिएगा, जब भी कट लग जाता है अर्थात घाव हो जाता है तो वहां से रक्त का प्रवाह जो है लगातार होता है, यहां पर रक्त का थक्का नहीं जमता। अर्थात हीमोफीलिया वह बीमारी है जिसमें मनुष्य के शरीर में रक्त के थक्का जमने की प्रक्रिया जो है रुक जाती है या बंद हो जाती है, लगभग, ठीक है, शून्य के समान होती है। चलिए ठीक है, थैलेसीमिया क्या, सेमिया क्या है? थैलेसीमिया ये भी रक्त से संबंधित बीमारी है। इसमें हीमोग्लोबिन से संबंधित समस्या होता है जिसके कारण मनुष्य का जो शरीर होता है या ह्यूमन का जो बॉडी होता है हमेशा वीकनेस, ठीक है, वीकनेस प्रदान किए रहता है, यानी हमेशा कमजोर रहता है। तो ये दोनों के दोनों बीमारी प्रमुख रूप से क्या है? जन्मजात बीमारी है, ठीक है। अब आ जाइए अर्जित बीमारी, ये श्रेणी यहीं पर खत्म हो जाता है, इसका अपना एक लंबा श्रेणी है, ठीक है। हम चर्चा कर लेते हैं बाकी रोगों के बारे में, जैसे अर्जित बीमारी। अर्जित बीमारी दो प्रकार के होते हैं। पहला हो जाएगा हमारा संचरण रोग, दूसरा असंचरण रोग। संचरण रोग का मतलब होता है जो किसी न किसी तरीके से फैल के हमारे पास आते हैं और हम उसके प्रभाव में, ठीक है, संक्रमित हो जाते हैं। ऐसे बीमारी को हम संचरण बीमारी कहते हैं। जैसे कि चेचक हो गया, गोनोरिया हो गया, क्षय बीमारी हो गया, काली खांसी और रेबीज, ठीक है। ये जो वायरस है या बैक्टीरिया है या जो पैरासाइट है ये हमारे संचरण के माध्यम से हम तक पहुंचते हैं, ठीक है, जिसके कारण हमको संक्रमण होता है और ये बीमारियां हो जाती है। जैसे हैजा हो गया, मलेरिया हो गया, टाइफाइड हो गया, डेंगू हो गया, फाइलेरिया हो गया। तो ये जितने बीमारी अभी हमने चर्चा किया है ये हमारे संचरण बीमारी है, कम्युनिकेबल बीमारी है, ट्रांसमिटेड बीमारी है, ठीक है। अब हम दूसरी चर्चा करते हैं असंचरणीय बीमारी, ठीक है, जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति या एक स्थान से दूसरे स्थान तक इसका संचरण नहीं होता। जैसे कि हम इसके अंतर्गत क्या क्या बीमारियों को ले सकते हैं असंचरण में, मधुमेह को लेंगे हम, मधुमेह डायबिटीज। दूसरा होगा कैंसर ले सकते हैं हम, कैंसर, ठीक है। इसके अलावा हम यहाँ पर एलर्जी, ध्यान रखिएगा जो एलर्जी होती है, एलर्जी, एलर्जी, तो ये जितनी बीमारियां आप देख रहे हैं, मधुमेह हो गया, कैंसर हो गया, एलर्जी हो गया, ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज है, ठीक है, अर्थात असंचरणीय रोग है। तो यहाँ पर एक स्पष्ट रूप से हमने, ठीक है, क्या देख लिया, डिवीजन देख लिया, संचरणीय रोग और असंचरणीय रोग। अब हम क्या करते हैं, अब हम जाते हैं और सीधा सीधे रोग के बारे में विशेष रूप से हम एक एक करके स्टडी करना प्रारंभ करते हैं। तो सबसे पहले हम वायरस से होने वाले रोगों की चर्चा कर लेते हैं। ध्यान रखिएगा, अक्सर आपसे पूछा जाएगा, ठीक है, हमारे सिलेबस में, अर्थात आप जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं उस सिलेबस के अकॉर्डिंग हमने इस मतलब कंटेंट को डिज़ाइन किया है, जिसमें हमको विभिन्न कारकों से होने वाले बीमारियों के बारे में तैयारी करना है, उससे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं वायरस अर्थात विषाणु से होने वाली बीमारियां। ध्यान रखिएगा, वायरस अर्थात विषाणु से होने वाली बीमारियां, ठीक। तो इसका हमारा एक ट्रिक है और ये ट्रिक यूनिवर्सल ट्रिक है, ध्यान रखिएगा। कैसा ट्रिक है, ध्यान रखिएगा। रेखा हमें हिट करके पोइचे छोड़ गई, पोइचे को आप पीछे से दिमाग रखिएगा, पीछे, उसका एक और वर्डिंग हम समझ के इस प्रकार चलेंगे, रेखा हमें हीट करके पीछे छोड़ गई। अब पीछे मतलब पोएचे है, ठीक। अब यही से हमारा सारे बीमारियों के नाम को डिराइव करना प्रारंभ करते हैं। जैसे रे, रेखा, अब हमने इसको इस प्रकार से लिखा, रेखा हमें हीट करके पोएचे छोड़ गई। तो ध्यान रखिएगा ये पोएचे या पीछे, ठीक, ध्यान रखिएगा, ठीक, ये आपका इसमें करके चढ़ी गई है ना, वो हमारा कोई ट्रिक नहीं है, ये आपका ठीक कंपलसरी नहीं है, तो ये आपका साइलेंट रहेगा, इस चीज को ध्यान रखिएगा। ये जो आपका करके है, ये ट्रिक में है, ये आपकी सुविधा के लिए हम लोग यहाँ पर इसको दिए थे, लेकिन इस ये इसमें से कोई बीमारी का नाम निकल के नहीं आने वाला। अब आपको समझना है, रे से रेबीज हो जाएगा। रेबीज क्या होता है? रेबीज जो है कुत्ते के काटने से सामान्यतः होता है, इसको हम हाइड्रोफोबिया के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? हाइड्रोफोबिया। तो ध्यान रखिएगा, हाइड्रोफोबिया एक प्रकार की ऐसी बीमारी है जिसमें व्यक्ति जल से डरने लगता है, ठीक है, क्या? जल से डरने लगता है। तो रेबीज को हाइड्रोफोबिया के नाम से भी जाना जाता है। खसरा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, खसरा किस प्रकार की बीमारी है, जिसके इसको मिजल्स भी हम कहते हैं, ठीक। खसरा जो है ये बच्चों में सामान्यतः होते हुआ जाता है, ये ध्यान रखिएगा चकते आ जाते हैं पूरे शरीर में। बच्चों के में अगर इस प्रकार का संक्रमण होता है तो उस अवस्था में बच्चों के शरीर में पूरे चकते आ जाते हैं, स्पॉट्स आ जाते हैं, डॉट्स आ जाते हैं। उसी बीमारी को हम यहाँ पर खसरा के नाम से जानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, हर्पीज। हर्पीज जो बीमारी है ये एक ठीक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है जो कि दोनों व्यक्ति व्यक्तियों में होता है। अगर ठीक है, अगर संक्रामक रूप से समझ लीजिए, अगर पुरुष इसका पुरुष में है ये बीमारी, ठीक है, अगर वो सेक्सुअली, ठीक है, मतलब क्या कहना चाहिए, असुरक्षित यौन संबंध स्थापित करता है अपने पार्टनर से, तो वो ट्रांसमिटेड हो जाएगा किसके, किसमें, ठीक, सामने अपने पार्टनर में। तो हर्पीज जो है एक सेक्सुअली ट्रांसमिट डिजीज है, ठीक है। मेनिनजाइटिस क्या है, ठीक, ध्यान रखिएगा, मेनिनजाइटिस, मेनिनजाइटिस हमारा मस्तिष्क का, मस्तिष्क जिस आवरण में, जिस झिल्ली में पैक होता है उसी को मेनिनजाइटिस झिल्ली कहते हैं। तो यहाँ पर इस वायरस के कारण, संक्रमण के कारण इसमें सूजन आ जाती है और उसके अंदर का जो फ्लूइड होता है, मेनिनजाइटिस जो फ्लूइड होता है वो फ्लूइड सूखने लगता है, ठीक, जिसके कारण हमारा मस्तिष्क का हमारे स्कल से, ठीक है, समझिए एक्चुअली में वो झिल्ली होता है, वो जो द्रव होता है, इसलिए होता है कि जो हमारा खोपड़ी है जो कि कठोर है उससे सीधा सीधा संपर्क में ना आया हमारा मस्तिष्क, जो कि काफ़ी कमज़ोर होता है, काफ़ी फ्रेजाइल होता है। फ्रेजाइल मतलब कांच टाइप का नहीं कहना चाहिए, फ्रेजाइल का मतलब होता है काफ़ी नाजुक होता है, काफ़ी सेंसिटिव होता है। और वहाँ पर कई लेयर पाए जाते हैं, जैसे ड्यूरामेटर, एरेक्नॉइड, पायामेटर, ठीक है। जब आप मस्तिष्क को पढ़ेंगे तो आप इस चीज़ को पढ़ेंगे, ड्यूरामेटर पाया जाता है, एरेक्नॉइड पाया जाता है, पैरामीटर पाया जाता है, यानी कि अलग अलग लेयर पाए जाते हैं। तो मेनिनजाइटिस मस्तिष्क से संबंधित बीमारी है जिसमें मेनिनजाइटिस झिल्ली में क्या होता है, संक्रमण के कारण, ठीक है, वहाँ का फ्लूइड सूख जाता है, ठीक है। चलिए, हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस जो बीमारी है ये यकृत से संबंधित है। ध्यान रखिएगा, एक बार यकृत के बारे में बता दूं, अगर एक बार व्यक्ति का यकृत संक्रमित हो गया, जैसे एक बार पीलिया हो गया, तो उस व्यक्ति को फिर हेपेटाइटिस होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, या एक बार पीलिया हो गया तो दूसरी बार पीलिया होने के चांसेस उसको ज़्यादा रहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, अगर किसी भी व्यक्ति को हेपेटाइटिस से बचना है तो हेपेटाइटिस का टीका आता है, टीकाकरण करा लेना चाहिए। इससे आपका जो लीवर से संबंधित जो डिजीज है, ठीक है, हेपेटाइटिस एक जानलेवा बीमारी है, इससे बचा जा सकता है। ट्रेकोमा, ट से ट्रेकोमा, ट्रेकोमा आंख से संबंधित बीमारी है, इतना ही जान के रखिएगा। इसके मतलब ये यहीं से पूछा जाएगा ट्रेकोमा क्या बीमारी है, इसके प्रभावित अंग कौन से हैं। तो ट्रेकोमा जो है ये आंख से संबंधित बीमारी है, ठीक है, ये आंख को प्रभावित करता है। क्या कौन सा है ये, ठीक, ये वायरस है, ध्यान रखिएगा, और वायरस के कारण हमारा ट्रैकोमा होता है। तो रेखा, ठीक है, हमें हिट तो कर गई और पोइचे छोड़ चली गई। पो से पोलियो सभी को पता है, पल्स पोलियो अभियान, भारत को पल्स पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया है, ठीक है, ऐसा कहा गया है, समझ में, ठीक। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भारत को क्या कहा है, ठीक है, पोल्स, पल्स पोलियो मुक्त देश कहा है। चलिए, पोलियो क्या होता है, जब ये पीपीएलओ वायरस के माध्यम से होता है, ध्यान रखिएगा, जब ये वायरस किसी भी तरीके से मनुष्य के शरीर में प्रवेश करता है, खासकर बचपन की अवस्था की बात कर रहा हूं, तो उस समय उसके शरीर के जो ऑर्गन्स होते हैं, खासकर हड्डियां, ठीक है, ये जो है टेढ़ी मेढ़ी हो जाती, तो उसी अवस्था को हम पोलियो के नाम से जानते हैं, ठीक है। चलिए, एड्स, एड्स जो है, ठीक है, ये भी हमारा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है, ध्यान रखिएगा।
एड्स जो है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है, ठीक है, ये बीमारी का नाम है और ये बीमारी होता है एचआईवी वायरस के कारण, ध्यान रखिएगा एचआईवी वायरस के कारण। चलिए चेचक, चेचक के बारे में सबको पता है, ठीक, तो चेचक और छोटी माता ये दोनों के दोनों के बीमारी हमारा, ठीक, बैक्टीरिया सॉरी राय आपका वायरस से संबंधित बीमारी, इस चीज को जान के रखिएगा, चेचक और छोटी माता, समझ में आ रहा है, छोटी माता मतलब स्मॉल पॉक्स, स्मॉल पॉक्स, ठीक है। तो ये दोनों बीमारी जो है हमारा वायरस से संबंधित बीमारी है। इसमें क्या होता है, शरीर में डॉट मतलब चकते आ जाते हैं, चकते का मतलब ठीक एक फ्लूइड भरा हुआ आपका शरीर में गोल निर्मित हो जाएगा, ठीक है। इसमें इस समय में क्या होता है, दोनों बीमारी की खास बात है, छोटी माता और आपका चेचक में तीव्र बुखार आता है, तीव्र ज्वर आता है, और ये ज्वर इतना तीव्र रहता है कि, कि मतलब कंटिन्यूअसली ये आपको कई दिनों तक मेंटेन रहेगा ज्वर, और इस दौरान व्यक्ति जो है खाना पीना लगभग जो है उसका रुक जाता है, खा नहीं पाता है, ठीक है, मतलब इस अवस्था में उसका खाना पीना जो है ठीक बहुत ही बुरी तरीके से प्रभावित होता है, यानी शरीर जो है बिल्कुल ठीक क्षीण हो जाता है। अगर इसका सही तरीके से इलाज किया जाता है तो ये बीमारी आराम से है, क्योरेबल है। आजकल जो है इस प्रकार की बीमारियां क्योरेबल है, पहले इस प्रकार की बीमारियों में बड़ा दिक्कत होता था। अब देख लेते हैं हम डेंगू, ये बहुत ही कहर मचाया था एक समय दिल्ली और बहुत बड़े बड़े नगर, नगरों में। तो डेंगू जो है एक प्रकार का ज्वर है, बीमारी मतलब बुखार है, जो किसके कारण होता है, ठीक बैक्टीरिया वायरस के कारण होता है, ध्यान रखिएगा, वायरस बार बार बैक्टीरिया मुंह से निकल रहा है, ठीक। गलसोंद, गल में भी ध्यान रखिएगा, ठीक, गला सूज जाता है, उसी को हम गलसोंद कहते हैं। और अगला बीमारी है इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा जो इन्फ्लुएंजा वायरस से होता है, ठीक है, ये एक प्रकार की रेस्पिरेटरी डिजीज है, सांस से संबंधित बीमारी है। तो ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा हम डीप में नहीं जा रहे हैं, अगर हम डीप में जाएंगे ठीक है तो इसी बीमारी से संबंधित हमको दो से तीन वीडियो बनाने पड़ेंगे, इसलिए हम यहाँ पर केवल चर्चा करते हुए जा रहे हैं, ठीक है। हमारे पास उतना समय नहीं है और आपके पास भी उतना समय नहीं है कि आप इससे संबंधित मल्टीपल वीडियोस देख सकें। तो चलिए दोस्तों, ये हो गया हमारा विषाणु अर्थात वायरस से संबंधित बीमारी। अब हम देख लेते हैं बैक्टीरिया से संबंधित बीमारी। तो ध्यान रखिएगा, अब आएगा जीवाणु, पहले था विषाणु। तो गोटी ने, ट्रिक है ना, गोटी ने निम्मो को छटा, यानी छठा, सिक्स वाला याद रखिएगा, गोटी ने निम्मो को छठा सीडी प्ले करने को कहा, ठीक। अब ध्यान रखिएगा, गोटी, गोटी ने निम्मो को छठा सीडी प्ले करने को कहा। गो से गोनोरिया, ध्यान रखिएगा, गो से गोनोरिया।
टी से टेटनस, नी से निमो से निमोनिया, ठीक है, को से कोढ़ लेप्रोसी, छह छह बीमारी जो टीबी होती है, टा से टाइफाइड, सी से सिफिलिस, डी से डिप्थीरिया, प्ले प्ले से प्लेग, ठीक है, क से काली खांसी, ह से हैजा। चलिए अब हम इसके बारे में ठीक चर्चा करते हैं। चलिए अब देख लेते हैं हमारा पहला बीमारी गोनेरियो। ध्यान रखिएगा गोनेरियो जो है एक प्रकार का सेक्सुअली ट्रांसमिट डिजीज है, ठीक है। ध्यान रखिएगा सेक्सुअली ट्रांसमिट डिजीज ये महिला से पुरुष को, पुरुष से महिला को, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस प्रकार के जो डिजीज का ट्रांसमिशन होता है। गोनोरिया में होगा क्या, ध्यान रखिएगा, ठीक है, गोनोरिया में अगर इस प्रकार का संक्रमण हो जाता है, ठीक, तो इस बीमारी में प्रमुख रूप से आप एक लक्षण आप ध्यान रखिएगा, अगर ये बीमारी अधिक मात्रा में बढ़ जाता है, ठीक है, तो इसमें महिलाओं में बांझपन भी होने की समस्या रहती है, मतलब आगे जाके बीमारी जो है, ठीक, ज़्यादा ध्यान रखिएगा, इस प्रकार की बीमारी अगर आगे ज़्यादा बढ़ जाता है तो महिलाओं में, ठीक है, फर्टाइल जो फर्टिलिटी है वो इफेक्ट होती है। चलिए ठीक, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे। टेटनस, टेटनस को हम धनुष टंकार के नाम से भी जानते हैं, ठीक। अक्सर क्या होता है, जब हम कभी भी लोहे से कट जाते हैं तो हम कहते हैं कि टेटनस का टीका लगवाना चाहिए, तो हम जाके टेटनस का इंजेक्शन लगा लेते हैं। और इस बीमारी में होता क्या है, ध्यान रखिएगा, ठीक, अगर इस प्रकार की बीमारी हो गई, टेटनस का वायरस किसी बैक्टीरिया किसी भी माध्यम से आपके शरीर में पहुंच गया तो आपके शरीर के उस एरिया को वो अंदर ही अंदर क्या करता है, गला देता है। ये बीमारी जो है आपको आपके तंत्रिका तंत्र को भी प्रभावित करने की क्षमता रखता है। तो टेटनस बीमारी को हम धनुष टंकार के नाम से भी जानते हैं, धनुष टंकार। और इस बीमारी में ध्यान रखिएगा मनुष्य का शरीर कभी-कभी ध्यान रखिएगा मनुष्य का शरीर जो है पूरा बूढ़े की तरह झुक जाता है, ठीक, धनुष की आकृति बन जाता है। जिस प्रकार बूढ़े लोग पूरे झुक जाते हैं लाठी पकड़ के, उसी प्रकार से झुक जाता है, इसलिए इस बीमारी को टेटनस की बीमारी भी कहते हैं। और इसका प्रभावित अंग है हमारा तंत्रिका तंत्र, नर्वस सिस्टम। निमोनिया, निमोनिया क्या होता है, जैसे सर्दी है, सर्दी का ही एक आपका डेप्थ रूप है। जब संक्रमण आपके फेफड़े में पूरी तरीके से फैल जाता है, ठीक है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, निमोनिया, ठीक है। तो निमोनिया भी एक प्रकार का बैक्टीरिया के द्वारा होता है, जिसके, जिसमें आपके जो एयर वोकिल्स होते हैं, एयर वोकिल्स का मतलब फेफड़े में छोटे-छोटे वायु के छिद्र होते हैं, जिसमें ठीक स्पंजी जो स्ट्रक्चर होता है उसका जो एरिया है वो थोड़ा सा कम होता है इस वायरस के कारण, ठीक है, जिससे आप सांस तो लेंगे लेकिन वहां पर प्रॉपर गैस का एक्सचेंज नहीं होता रहेगा, ठीक, जिसके कारण आप बार-बार हांफेंगे, बार बार आपका सिख सांस जो है ऊपर नीचे होगा, आपको ज़्यादा जोर लगाना पड़ेगा। कोढ़ अर्थात लेप्रोसी, इसमें शरीर के विशेष अंग जो हैं, खासकर बाहरी अंग, ठीक, जैसे हाथ और पैर की उंगलियां, यहाँ से प्रारंभ होता है और ये जो है अंग जो है धीरे धीरे गलने लगता है। तो ध्यान रखिएगा लेप्रोसी भी कहते हैं इस बीमारी को, लेप्रोसी।
और ये जो है निश्चित समय में अगर इस बीमारी का इलाज किया जाए तो ये बीमारी जो है आराम से ठीक हो जाती है, क्यूरेबल है। चलिए क्षय रोग, क्षय को हम ट्यूबरकुलोसिस भी कहते हैं, सामान्यतः इसको टीबी भी कहते हैं। ठीक है, पहले देखिएगा जिस प्रकार एक समय ऐसा था जब एड्स बीमारी आया था, उसका बहुत हवा था, तो ये सोचते थे एड्स बीमारी इनक्यूरेबल है। उसी प्रकार एक समय ऐसा था जब टीबी की बीमारी जो है इनक्यूरेबल थी। ठीक है, इसमें बहुत एक्चुअली क्या होता है कि इस प्रकार की बीमारी, बीमारी को डायग्नोसिस करने में टाइम लग जाता है या व्यक्ति जो है डॉक्टर तक नहीं पहुंच पाता है सही समय तक, तो उस समय तक आपके फेफड़े, इसका भी वही है, टीबी का मतलब आपका ठीक जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, खासकर आपके फेफड़े को ये बीमारी प्रभावित करता है। तो टीबी जो है ठीक आजकल ये जो है क्यूरेबल बीमारी है, सही समय पे इसका इलाज करने से ये ठीक हो जाता है। टाइफाइड, ध्यान रखिएगा, टाइफाइड के बारे में समझें। टाइफाइड जो है ये दूषित खान पान के वजह से ठीक है होता है, और दूषित खान पान की वजह से जो भी उसमें बैक्टीरिया है, जैसे कि आपने दूषित जल पिया, दूषित भोजन किया, ठीक संक्रामक भोजन किया, जिसके माध्यम से वो बैक्टीरिया आपके शरीर में आ जाता है और इसके कारण व्यक्ति जो है एक तीव्र बुखार से प्रभावित होता है। चलिए ठीक है, डिप्थीरिया, सॉरी टाइफाइड हो गया। सिफिलिस, सिफिलिस भी एक प्रकार का यौन संक्रामक संक्रामक बीमारी है। आपको ये बता दूं, यौन संक्रामक बीमारी जैसे ही आता है तो उसमें बस केवल यही पूछा जाता है किस का प्रकार की बीमारी है। अगर आपसे सिफिलिस पूछेगा तो सिफिलिस के करैक्टरिस्टिक्स के बारे में चर्चा नहीं करेगा। हाँ, इतना बस जान लीजिए कि सिफिलिस बीमारी एक यौन संक्रामक बीमारी है, गोनोरिया जो है एक यौन संक्रामक बीमारी है। ठीक है, अब आ जाइए डिप्थीरिया। डिप्थीरिया को हम गला घोंटू या रोहिणी भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा, गला घोंटू या इसको हम रोहिणी के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, और इसका प्रभावित अंग है गला। आया समझ में? प्लेग, ध्यान रखिएगा, प्लेग जो है एक्चुअली में ठीक राइडोन्स अर्थात ठीक है ऐसे जानवर ठीक जो जिनके दो प्रमुख दांत होते हैं बड़े बड़े, ध्यान रखिएगा, खासकर चूहा, तो उन चूहों में इस प्रकार के बीमारी के वाहक कारक पाए जाते हैं। ठीक, ध्यान रखिएगा, प्लेग जो बीमारी है इसका वाहक चूहे होते हैं। चूहे के बाद जो है ये बीमारी पिस्सू के माध्यम से ट्रांसमिटेड होता है। ध्यान रखिएगा, पिस्सू के माध्यम से ट्रांसमिटेड होता है। जब भारत में प्लेग का संक्रमण फैला था, इस चीज़ की चर्चा कर लूँ, तो उस समय व्यक्तियों को जागरूक किया जाता था कि जब कभी भी आपके घर में चूहा मरा हुआ मिले या आप उसको पकड़ रहे हो तो ध्यान रखिए मरा हुआ मिले, खासकर ये बात आती थी, तो उस चूहे को क्या करना चाहिए, ज़मीन के अंदर दफना देना चाहिए। तो ध्यान रखिएगा, चूहे से फैलने वाली बीमारी है, लेकिन एक्चुअली में ठीक चूहा तो जाके व्यक्ति को नहीं प्रभावित करता है, चूहे के में ध्यान रखिएगा पिस्सू रहता है, वो पिस्सू आएगा मानव के शरीर में, वो भी पिस्सू आपको काटेगा और उसके माध्यम से वो ठीक रोग का संचरण होता है। ठीक है, क से काली खांसी, काली खांसी को हम वुपिंग कफ भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा, क्या कहते हैं, वुपिंग कफ।
वुपिंग कफ, ठीक है। उसके बाद हैजा, ठीक है, जैसे पैचिस होता है एक व्यक्ति को, पहले क्या होते थे, देखिए स्वच्छ भारत अभियान के कारण अब इस प्रकार की बीमारी या व्यक्तियों में स्वच्छता के जागरूकता के कारण अब इस प्रकार की बीमारी का अभाव पाया जा रहा है। लेकिन अभी भी यह बीमारी ठीक कुछ स्थानों पे देखने को मिलती है जहां पर बाहर में शौच किया जाता है। ध्यान रखिएगा, अगर एक प्रभावित व्यक्ति वहां पर जा रहा है, ठीक है, और वहां पर बीज मतलब मक्खियां जो है, जो हाउस जो होते हैं घर में होते हैं मक्खियाँ, उस प्रकार की मक्खियाँ के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ये आसानी से फैल जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो हैजा जो है एक बहुत ही संक्रामक बीमारी है, ठीक। पहले ऐसा हुआ करता था जब इलाज नहीं था, एंटीबायोटिक्स नहीं थे, तो हैजा के कारण गांव के गांव साफ हो जाते थे, साफ हो जाते थे मतलब पूरा का पूरा गांव जो है, ठीक है, मर जाते थे वहाँ के लोग, या वहाँ पर बहुत लोगों के मरने के कारण वहाँ के लोग विस्थापित हो जाते थे। चलिए, तो ये जो बीमारी है हमारा, ठीक, बैक्टीरिया अर्थात जीवाणु से जनित बीमारी है, जीवाणु से संबंधित बीमारी है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं कवक से होने वाली बीमारी, ठीक है। तो कवक से लिए हमारा ट्रिक है, ध्यान रखिएगा, हमारा ट्रिक है कवक से संबंधित, गंजा दमाद खाए फ्रूट। क्या? गंजा दमाद खाए फ्रूट। गंजा मतलब सीधा सीधा पता है भाई गंजा, ठीक है, मेरे को मत देखिएगा ध्यान से, ठीक, ये कवक के कारण नहीं है, समझ में आ रहा है ना। चलिए दूसरा है, ठीक, दामाद, दामाद, दामा, दमा से दमा हो जाएगा, द से दाद हो जाएगा, खाए से खाज हो जाएगा, और फ्रूट से एथिल आपका, ठीक, एथलीट फुट हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर हाथी पाव भी लिखा गया है, लेकिन यहाँ पर एथलीट फुट को, ठीक है, ध्यान रखिएगा, हम इसको अलग तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। एथलीट फुट, एलिफेंट, एलिफेंटिसिस वो एक अलग चीज हो जाता है। यहाँ पर जो हाथी पाव दिया है इसको आप यहाँ पर मत रखिएगा, ध्यान रखिएगा। हाथी पाव एलिफेंटेसिस जो है, ठीक, वो थोड़ा सा अलग प्रकार की बीमारी है। सामान्यतः एथिल फुट एलिफेंटिस के रूप में समझ लिया जाता है, लेकिन एथिल फुट आपका अलग बीमारी है। चलिए अब देखिएगा ये होता क्या है, ठीक। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं गंजापन। ये एक ऐसा रोग होता है, ठीक, इस चीज़ को समझिएगा, ठीक, जो टीनिया कैपिलेटस मतलब कैपिटस के कारण होता है। किसके कारण? टेनिया, ठीक, कैपिटस के कारण होता है। अगला बीमारी है दमा। दमा जो है मनुष्यों को फेफड़े में होता है, ठीक है, और फिर वही चीज़ है, ध्यान रखिएगा, दमा में जैसे कि कोई व्यक्ति के अगर धुआं, उस प्रकार के व्यक्ति एलर्जिक होते हैं, ठीक, वो धुआं, ठीक, या ऐसे किसी भी प्रकार की चीज़ प्रति ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, ठीक, जो उनके फेफड़ों को अफेक्ट करे, तो ध्यान रखिएगा अस्थमा की बीमारी जो है फेफड़ों को अफेक्ट करता है, लंग्स को अफेक्ट करता है, ठीक। रिंग वॉर्म ये दाद है जो शरीर में गोल एक प्रकार के स्ट्रक्चर होगा जिसमें कि खुजली होता है। दाद एक अलग चीज़ है, ध्यान, ध्यान रखिएगा। स्कैबीज है, इसमें शरीर में चकते जम जाते हैं, इसका इमेज आपको दिखाऊंगा। और एथलीट फुट को आप, फुट को आप समझिएगा, एथलीट फुट जो है पैरों की जो उंगलियां होती है उन्हीं के बीच में प्रमुख रूप से होता है। और ये भी एक प्रकार से, ठीक है, फैलने वाली बीमारी है। एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में इस प्रकार का संक्रमण होता है। इसमें पैरों की त्वचा मोटी हो जाती है, वह कट फट जाती है। ठीक है, आइए इसको चित्र को देखिएगा और ये हाथी पाँव को भी मैं आपको समझा दूंगा, ध्यान रखिएगा। ठीक है, जैसे कि ध्यान रखिएगा, ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं ये है क्या, तो ये रिंग वॉर्म है, रिंग वॉर्म जिसको आप सामान्यतः दाद के नाम से जानते हैं। ये आप देख रहे हैं इस प्रकार के स्केबिस टाइप का हो जा रहा है, सफेद सफेद आ जाएगा, खुजली करेगा, मतलब लाल रंग के दाने होंगे और उस दाने में सफेद कलर का झिल्ली टाइप का स्ट्रक्चर बनेगा और इसमें आपका खुजली होगा, इसको कहते हैं हम स्केबिज। ठीक है, देखिएगा ये है एथिल फुट, ध्यान रखिएगा एथलीट फुट, सोचिएगा एथिल फुट नहीं एथलीट फुट। ठीक है, एथलीट फुट में क्या होता है, पैर में नीचे की ओर आपकी उंगलियों के बीच में चकते जम जाते हैं। ठीक है, वहां पर भी खुजली चालू हो जाती है। ठीक है, ये है अस्थमा। अस्थमा का मैं एक सेल एक आपका कुपिका को लेकर बताता हूं। ये जो है सामान्य कुपिका है, ध्यान रखिएगा सामान्य कुपिका में, ठीक है, इसका जो डायमीटर है, ठीक, वो ठीक है, लेकिन अगर कोई भी व्यक्ति इस प्रकार के बीमारी से, अस्थमा से प्रभावित हो जाता है तो उसकी देखिए कुपिकाएं सिकुड़ के छोटी हो जाती है। अब आप जब सांस लोगे तो जिस मात्रा में उसको ऑक्सीजन या पूरा वायु लेना था वो नहीं जाएगा, जिसके कारण आप हाँफने लगते हैं। तो ध्यान रखिएगा कवक से होने वाली ये प्रमुख बीमारियां हैं। अब मैं आपको चर्चा कर दूं, ठीक है, जो आप हाथी पांव की बात कर रहे हैं, ठीक, जिसके यहां देखिएगा एलिफेंटेसिस कहते हैं उसको, हाथी पांव, उसको यहां पर भी मैं आपको बता दूं हाथी पांव। ये हाथी पांव में व्यक्ति का जो पैर होता है, जैसे कि मान लीजिए ये सामान्य पैर है, ठीक, इस प्रकार का ये सामान्य पैर है, ये पैर पूरा सूज के मोटा हो जाता है और ये जो है वॉर्म के कारण होता है। ध्यान रखिएगा किसके कारण, वॉर्म के कारण, कृमि के कारण होता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा कृमि के कारण होता है वो वाली बीमारी हाथी पांव। ठीक है, खासकर हम ये समझ सकते हैं जिस जगह में दूषित जल में व्यक्ति नहाता है, ठीक उस स्थान पे इस प्रकार की चीजें होती है, कृमि के कारण होता है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, वो है हाथी पांव, ये है आपका, ठीक, एथलीट फुट, दोनों अलग अलग चीजें हैं। ठीक है, चलिए अब हम देख लेते हैं प्रोटोजोआ से होने वाली बीमारी। ये आपका एक प्रोटोजोआ है और इस प्रोटोजोआ से जो बीमारी हो रही है उसके बारे में ट्रिक हमारे बगल में है। पहला ट्रिक है पापा काम पे सोते हैं, पापा मतलब पायरिया, ठीक है, का मतलब कालाजार, माँ मतलब मलेरिया, पे से पेचिस, सोते हैं मतलब सोने की बीमारी, ठीक, स्लीपिंग सिकनेस। चलिए ट्रिक, दूसरा ट्रिक है कल आम पानी में पका, ठीक, फिर कालाजार, चलिए लाना पड़ा ट्रिक के कारण, आम अमीबी पेचिस, यही भी पेचिस से लाना पड़ा, अलग ट्रिक था। ठीक है, ध्यान रखिएगा, पा से पायरिया, नी से निद्रा रोग और मे से मलेरिया। ठीक है, दो अलग अलग ट्रिक है, सेम ही बीमारी का, आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है, या इसको भी पढ़ सकते हैं। ठीक, देखिए कालाजार वही है, पेचिस वही है, मलेरिया वही है, पायरिया आपका पायरिया वही है, बीमारी वही है, दो अलग अलग ट्रिक है।
समझ में आ रहा है? अब समझ लीजिए ये पायरिया क्या होता है। पायरिया आपके मसूड़े में होता है, ठीक है। पायरिया के कारण मसूड़े थोड़े सूज जाते हैं और वहां पर पसेस, पस का निर्माण होने लगता है। ये कहना चाहिए बदबू आता है मुंह से, ठीक है। क्या होता है? मुंह से बदबू आता है, मसूड़े संक्रमित हो जाते हैं प्रोटोजोआ से, ठीक है। काला जार, ठीक, इसको काला ज्वर के भी नाम से जाना जाता है, ये एक प्रकार का बुखार है। चलिए मलेरिया, मलेरिया आपको पता है, मलेरिया एक प्रकार का बुखार है। पेचिस, पेचिस भी आपके प्रोटोजोआ के कारण होता है, जिसके वजह से व्यक्ति बार बार क्या करता है, ठीक है, लेट मतलब क्या चाहिए, लेटरिन जाता है यानी पैखाना जाता है। चलिए सोने की बीमारी, ठीक, सीसी मच्छर के कारण होती है, ध्यान रखिएगा, जिसमें ये प्रोटोजोआ है आता है, ट्रांसमीटर होता है, उसके काटने से व्यक्ति स्लीपिंग सिकनेस बीमारी से प्रभावित हो जाता है, ठीक, हमेशा उसको नींद लगेगा और सेम चीज यही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं पोषक तत्व के प्रकार। तो प्रमुख बीमारी हमने देख लिया, ठीक है, प्रमुख बीमारी, ठीक, जो समय है उसी समय के अकॉर्डिंग हमने प्रमुख बीमारी देख लिया। अब हमको मानव स्वास्थ्य के बारे में भी बताना है और आगे जाके न्यूट्रिशन के बारे में भी हमको पढ़ना है। तो पोषक तत्वों के बारे में ध्यान रखिएगा, ठीक है। विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट और वसा, इन तत्वों को हम प्रमुख रूप से पोषक तत्व के नाम से जानते हैं, जो कि हमारे शरीर में हमारे भोजन के माध्यम से शरीर में प्राप्त होते हैं। अर्थात हमको एक बैलेंस डाइट बना के रखना है और उस बैलेंस डाइट में क्या होता है, ठीक, जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, इन सभी की एक समुचित मात्रा होती है। चलिए तो हम उन्हीं के बारे में पढ़ लेते हैं, हमारे शरीर में प्राप्त होने वाले, ठीक, प्रमुख तत्वों को, जैसे विटामिन ए, विटामिन ए जिसको हम रेटिनोल के नाम से जानते हैं, ठीक, ये दूध, मक्खन, ठीक है, हरे रंग की सब्जियों में मिलता है। लेकिन इसके अलावा ध्यान रखिएगा, ठीक, ये जो पीले और हरे रंग के जो फल होते हैं, पीले और हरे रंग के फल व सब्जियों में मौजूद, ठीक, पिगमेंट कैरोटीन, उस कैरोटीन का भी विघटन करके ये किसमें बदल लेते हैं, विटामिन ए में बदल लेते हैं। तो रेटिनॉल क्या है, रेटिनॉल हम विटामिन ए को कहते हैं, ठीक, जिनको, जिनके माध्यम से हमको, मतलब इनके माध्यम से हमको वो चीज़ें प्राप्त होती है। भूमिका क्या है भाई, ये आंख की रेटिना, शरीर की जो झिल्लियां हैं, फेफड़ों के स्तर है और पाचक तंत्र प्रणाली के लिए आवश्यक तत्व है। चलिए अब हम देख लेते हैं विटामिन बी। विटामिन बी को हम, ठीक है, विटामिन बी वन होना चाहिए, विटामिन बी वन को हम थायमीन के नाम से जानते हैं। थायमीन जो है ये साबुत अनाज, आटा, दाल, मेवा, मटर और फलियों में होता है। इसका काम है कार्बोहाइड्रेट के ज्वलन को सुनिश्चित करना, ठीक है, पाचन में ध्यान रखिएगा। Vitamin B two, vitamin B two को राइबोफ्लेविन के नाम से भी हम जानते हैं, ठीक, जैसे बी टू आया तो इसको ऐसा कर लेंगे तो ये आर बन जाएगा, इसको ध्यान रखना है। आर मतलब राइबोफ्लेविन, ये बनता है दूध और पनीर में, बनता है मतलब ये मिलता है हमको दूध और पनीर में। अब ध्यान रखिएगा, ये ऊर्जा रिलीज करने और इसके रख रखाव के लिए सभी कोशिकाओं के लिए आवश्यक है विटामिन बी टू, ध्यान रखिएगा। और बी टू को राइबोफ्लेविन कहते हैं, इस टू में आप इस प्रकार का लाइन करेंगे तो आर बन जाएगा। विटामिन बी थ्री जिसको हम नियासिन के नाम से भी जानते हैं, ये साबुत अनाज, ठीक है, आटा और आपके एनरिच्ड अन्न, बहुत सारे अन्य प्रकार के अन्न पाए जाते हैं, उसी अन्न में ये मिलता है नियासिन। ये भी लगभग उसी प्रकार के काम करता है, ऊर्जा रिलीज करने और कोशिका के रख रखाव में इसका उपयोग होता है। तो vitamin A retinol, vitamin B one thiamine, vitamin B two riboflavin, vitamin three niacin. चलिए प्रमुख विटामिन के बारे में चर्चा कर लेते हैं। ठीक, पायरिडॉक्सिन, विटामिन बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन कहते हैं। ये जो सिक्स है इसको उल्टा कर दोगे तो लगभग पी के आकार का होगा, उसी पी से ये, ठीक है, पायरिडॉक्सिन बनता है। ट्रिक ध्यान रखिएगा। ये साबुत अनाज और दूध में पाया जाता है। इसके कारण रक्त कोशिका और तंत्रिका तंत्र जो है अपने सही तरीके से काम करता है। ठीक है, चलिए विटामिन बी फाइव, फाइव को पेंटा भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा, पेंटा, छः को, ठीक है, सात को क्या हेक्सा कहते हैं, है ना, तो ध्यान रखिएगा पेंटा पांच को कहते हैं, ठीक, इसीलिए पेंटोथेनिक अम्ल के नाम से जानिएगा विटामिन बी फाइव को। ठीक है, गिरीदार फल और ठीक साबुत अनाज में मिलता है। ये ऊर्जा पैदा करने वाले जितने भी कोशिकाएं हैं, ठीक, उसमें इसकी जरूरत पड़ती है। ठीक, प्रमुख रूप से ध्यान रखिएगा पेंटोथेनिक अम्ल विटामिन बी फाइव को कहते हैं। बायोटीन यानी विटामिन, आप इसको एच भी कहें या विटामिन बी सेवन भी कहें, तो जो विटामिन बी सेवन है उसको विटामिन एच और बायोटीन के भी नाम से हम जानते हैं और इसका स्रोत वही है। ठीक है, कार्य अलग है, त्वचा और परिसंचरण तंत्र में इसकी ठीक आवश्यकता पड़ती है, त्वचा को स्वस्थ रखने के लिए और परिसंचरण तंत्र को ठीक कार्य को बनाए रखने के लिए। चलिए अब हम देख लेते हैं अगला तत्व। अगला तत्व है हमारा फोलिक एसिड। तो फोलिक एसिड जो है हमको ताजी सब्जियों से मिलता है। ठीक है, ये क्या काम करता है, ये आरबीसी के निर्माण में सहायक है, ध्यान रखिएगा। फोलिक एसिड, फोलिक एसिड का एक और नाम है विटामिन बी इलेवन, ध्यान रखिएगा बी इलेवन। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कहीं कहीं पर इसको बी नाइन के भी नाम से संबोधित करते हैं। प्रमुख रूप से आप बी इलेवन देखिएगा, ठीक है, लेकिन दिमाग में अगर ये रखिएगा कि अगर बी नाइन भी दे रहा है तो बी नाइन का काम है फोलिक एसिड के फॉर्मेशन करना, ध्यान रखिएगा फोलिक एसिड का फॉर्मेशन करना, ठीक है, थोड़ा सा डिफरेंस है। ठीक है, बी इलेवन फोलिक अम्ल को कहते हैं, अब बी नाइन को भी आप अपने दिमाग में रखिएगा, ये बोल रहा हूं, ठीक है, प्रमुख रूप से बी इलेवन को सामने रखिए। विटामिन सी को हम एस्कॉर्बिक एसिड के नाम से जानते हैं। ये अधिकतर जो खट्टे फल होते हैं उसके कारण हमको प्राप्त होता है। साथ ही साथ टमाटर, कच्चा बंदा गोभी, स्ट्रॉबेरी, ठीक, इन सभी से मिलता है। हड्डी, दांत और ऊतकों के रख रखाव के लिए हमारा एस्कॉर्बिक एसिड काम आता है। विटामिन सी, विटामिन डी जिसको हम कैल्सीफेरॉल के नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा विटामिन डी यहाँ पर यह लिखा गया है, ये दुग्धशाला उत्पाद, दुग्धशाला नहीं दुग्ध उत्पाद, डेयरी उत्पाद होता है ना, तो डेयरी जो प्रोडक्ट होते हैं दुग्ध के उत्पाद, ठीक, उससे जो भी चीज को आप खाओगे, चाहे पनीर खाओ चाहे बटर खाओ, तो उससे आपको क्या मिलने वाला है, कैल्सीफेरॉल मिलने वाला है, विटामिन डी मिलने वाला है, ठीक है। और रक्त में ये जो है कैल्शियम के स्तर को बनाए रखने में काम आता है और हड्डियों के संवर्धन के लिए ये आवश्यक है। चलिए अगला तत्व है हमारा विटामिन ई, जिसको हम टिकोफेरॉल के नाम से भी जानते हैं। ये वनस्पति तेल और अन्य दूसरे पदार्थों में पाए जाते हैं। ये वसीय तत्वों के निपटने वाले, ठीक, ऊतकों तथा कोशिकाओं की झिल्ली की रचना के लिए जरूरी है। कौन सा, ठीक, विटामिन ई, विटामिन ई अर्थात टेकोफेरॉल, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं विटामिन ई के बाद हम आधे आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के इससे होने वाली यानी इसके कमी से होने वाली बीमारियों के बारे में पढ़ लेते हैं। विटामिन और उनसे उनकी कमी से होने वाले रोग कौन कौन से हैं इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहला है विटामिन ए के कमी से होने वाला रोग रतौंधी, ठीक, ध्यान रखिए जीरोप्थैल्मिया, ठीक, मोतियाबिंद, ठीक, और त्वचा इससे शुष्क होती है। ये आपका जीरोप्थैल्मिया है, ध्यान रखिएगा जीरोप्थैल्मिया का संबंध आंख से है, ठीक है। रतौंधी रात में ठीक से नहीं देखने को रतौंधी कहते हैं, जीरोप्थैल्मिया, ठीक है, आपके आंख में इस प्रकार की चीजें हो जाएंगी। ये बहुत अच्छा यहाँ पर मैंने इमेज को डाला है। इसकी बुरी स्थिति में ऐसा हो सकता है आपके आंख का सामने आपके एक झिल्ली नुमा स्ट्रक्चर बन जाता है जिसके कारण आप सीधे तरीके से नहीं देख सकते हो, ठीक है। चलिए ये हो गया हमारा विटामिन ए के कमी के कारण। विटामिन बी वन के कमी के कारण, ठीक, होता है आपका बेरी बेरी रोग। और बेरी बेरी रोग में होता क्या है कि इसमें हमारा जो मेटाबॉलिज्म है वो इफेक्ट हो जाता है, उपापचय क्रिया इफेक्ट हो जाता है, शरीर को सही तरीके से पोषक तत्व नहीं मिलता है, इसमें शरीर की हड्डियां दिखने लग जाती है, व्यक्ति कमजोर हो जाता है और मांसपेशी कुछ इस प्रकार से हो जाता है कि अगर आप इस प्रकार दबा के छोड़ोगे तो वो उसी प्रकार का दबा रहेगा, ठीक, फिर से पुनः वापस बहुत देर में आता है, ठीक है। चलिए ये हो गया बेरी बेरी का। विटामिन बी टू जिसको हम राइबोफ्लेविन के नाम से भी जानते हैं, इसके कमी के कारण हमारा जो त्वचा वो फटने लगता है, आंख जो है वो लाल हो जाता है। चलिए यहां पर ये तो बहुत स्पष्ट नहीं है, ठीक, स्पष्ट नहीं है का मेरा तात्पर्य इस प्रकार से नहीं पूछा जाएगा। चलिए विटामिन बी थ्री अर्थात नियासिन के कमी के कारण त्वचा में दाद होने लगते हैं, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। विटामिन बी फाइव जिसको पेंटाथोनिक एसिड कहते हैं, जिसके कमी के कारण बाल सफेद हो जाएंगे और बुद्धि जो है मंद हो जाती है। विटामिन बी सिक्स पायरिडॉक्सिन की कमी के कारण एनीमिया होता है, ठीक है, साथ ही साथ विभिन्न प्रकार के त्वचा रोग जो है होने की संभावना है। विटामिन बी सिक्स जिसको हम पैराडॉक्सिन के नाम से जानते हैं, ये हो चुका। चलिए विटामिन बी सेवन बायोटिन के कमी के कारण शरीर में लकवा हो जाता है, शरीर में दर्द बना रहता है, तो ये हो जाएगा हमारा विटामिन बी सेवन के कारण।
अधिकतर इन सारी चीज़ों को पूछा जाता है भाई, इन सारी चीज़ों को, ऐसा एकदम कॉमन चीज़ों को बहुत कम पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब देख लेते हैं हम विटामिन बी इलेवन की कमी के कारण, ध्यान रखिएगा, अर्थात फोलिक एसिड के कारण क्या होता है। देखिएगा फोलिक एसिड की कमी हो गई, आपके शरीर में आरबीसी का निर्माण नहीं होगा, अर्थात यह स्थिति एनीमिया की स्थिति है, रक्त अल्पता की स्थिति, अर्थात रक्त अल्पता होगी, ठीक है। सामान्यतः इसके साथ पेचिश भी देखा जाता है। चलिए विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामाइन, ऐसा बार बार एग्जाम में पूछा गया, ऐसा कौन सा विटामिन है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है, या ऐसा कौन सा विटामिन है जिसका प्रमुख तत्व कोबाल्ट है, वो विटामिन बी ट्वेल्व है, क्योंकि विटामिन बी ट्वेल्व का दूसरा नाम साइनोकोबालामाइन है, ठीक है। चलिए अब ध्यान रखिएगा, इसके कमी के कारण एनीमिया होता है, पांडु रोग होता है, ठीक है। तो ये प्रमुख रूप से आपको बीमारी देखने को मिल जाती है। चलिए विटामिन सी, जिसको हम एस्कॉर्बिक एसिड भी कहते हैं, इसके कमी के कारण स्कर्वी होता है, और ये है स्कर्वी का डायग्राम, ध्यान रखिएगा, ये है स्कर्वी, ठीक है। मसूड़े में इस प्रकार की चीज़ें हो जाएंगी, ठीक है, और ये आपका पायरिया अलग चीज़ है, ध्यान रखिएगा। मसूड़े इस प्रकार से प्रभावित हो जाते हैं, मुख में इस प्रकार की चीज़ें हो जाती है, ये आपका स्कर्वी है। एक खतरनाक बीमारी जो बार बार आपके एग्जाम में पूछता है वो है विटामिन डी की कमी, अर्थात कैल्सीफेरोल की कमी के कारण रिकेट्स और ऑस्टियोमलासिया। ये है क्या, तो ध्यान रखिएगा, विटामिन डी के कमी के कारण, ठीक है, रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया होता है। ये होता है चाइल्ड में और ये होता है एडल्ट में, ठीक है। जब चाइल्ड में होता है तो ध्यान रखिएगा बच्चों का जो पैर है इस प्रकार से मुड़ जाता है, ये वयस्कों में है, ध्यान रखिएगा, ये वयस्क का शरीर का आपका इमेज है, ठीक है, जिसमें पैर मुड़ जाता है। ये तो बहुत ही अच्छा इमेज यहाँ पर रखा गया है, ठीक है, बहुत ही मतलब विकृत तरीके से पैर जो है मुड़ जाता है, किसमें, रिकेट्स में, अर्थात विटामिन डी के कमी के कारण शरीर की जो हड्डी है, ये हड्डी जो है फ्रेजाइल हो जाती, कमज़ोर हो जाती है और इसका स्ट्रक्चर ही बदल जाता है। बहुत ज़्यादा कमजोरी का मतलब है इसका स्ट्रक्चर सही तरीके से मेंटेन नहीं हो पाता। और बच्चों में इसी बीमारी को हम, ठीक है, रिकेट्स और ऑस्टियो मतलब एडल्ट में इसी बीमारी को हम ऑस्टियोमोलासिया के नाम से जानते हैं। ऐसा कई बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, कौन ऐसा भी बीमारी है जिसको एडल्ट रिकेट्स के नाम से जानते हैं। एडल्ट रिकेट्स, एडल्ट रिकेट्स के नाम से हम ऑस्टियोमोलासिया को जानते हैं। एक होता है ऑस्टियोपोरोसिस, जो कि महिलाओं में खासकर होता है, वयस्कों में होता है, वृद्धों में होता है। इसमें हड्डी में सघनता कम हो जाती है, ध्यान रखिएगा, हड्डी जो है कमजोर हो जाता है। तो ऑस्टो ऑस्टो जो आया वो समझ लीजिए कि हड्डी का बीमारी है, हड्डी से संबंधित बीमारी है। चलिए विटामिन ई के कमी के कारण जनन शक्ति कम हो हो जाती है, ठीक, तो विटामिन ई अर्थात टिकोफेरोल के कारण, ठीक, जो व्यक्ति की जनन शक्ति है वो कम हो जाती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक। ई विटामिन ई के कमी के कारण, विटामिन ई का प्रमुख स्रोत हम बादाम को ले सकते हैं, बादाम, अंकुरित अनाज भी है, ध्यान रखिएगा, अंकुरित अंकुरित अनाज, ठीक। उसके अलावा बहुत सारे कृत्रिम साधन हैं, टैबलेट्स हैं। विटामिन के, जिसको फिलोक्विनिन के नाम से हम जानते हैं, विटामिन के के कमी से कारण हमारे रक्त में थक्का जो है जमता नहीं है, यानी थक, रक्त का थक्का न जमना किसके कमी के कारण होता है? विटामिन के, जिसको हम फिलोक्विनिन को नाम से जानते हैं, ठीक है। ये एग्जाम में बार बार पूछा गया है, ठीक है, तो ये रिपीटेड होगा, ध्यान रखिएगा। चलिए, ये हमारा, ठीक, ये जो है हमारा यहाँ तक हमारी सारी बीमारियाँ हो गई हैं। अब हम देख लेते हैं इसके अलावा, ठीक, क्या है। अब हमारे पास जो हमारे जो सिलेबस है उस सिलेबस के अकॉर्डिंग हमको क्या करना है, तो जो अभी तक आपने जितने भी आपने फैक्ट पढ़े हैं, आपका काम है कि इन सारे फैक्टों का अध्ययन करना है, बार-बार रिवीजन करना है, ठीक। जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चन लगाइए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बनाइए, वो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। तो इसमें साइंस में जितने पोर्शन दिए गए हैं, ठीक, उस सारे सिलेबस को यहाँ पर करा पाना संभव नहीं है। तो यहाँ पर केवल हमने पाँच वीडियो के माध्यम से साइंस को पढ़ाने का प्रयास किया है। जो भी चैप्टर इन, अर्थात हमने पांच चैप्टर को पढ़ाने का प्रयास किया गया है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, इन पांच चैप्टर को आप ध्यान से पढ़िए। इसके अलावा, ठीक है, आपके पास जो भी सोर्स हो, जो आप साइंस जहां से पढ़ रहे हैं वहां पर प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को कीजिए, क्योंकि साइंस में ध्यान रखिएगा सामान्यतः ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक, जो अक्सर पूछे जा चुके हैं। सामान्यतः की बात कर रहे हैं, कुछ चीज़ों में थोड़ा सा वेरी करता है, इसलिए एक बहुत ही बेसिक नोट्स को पढ़ना है, बहुत ज़्यादा ठीक डीपली पढ़ने की आवश्यकता यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो डीपली यहाँ पर इन द सेंस मैं ये कह रहा हूँ कि जो आपके पास समय है उसी समय के अकॉर्डिंग की बात कर रहा हूँ। समय रहता तो बिल्कुल डीप पढ़ सकते हैं, फिलहाल आपके पास समय नहीं है, अठारह तारीख को पेपर है, तो आपका काम केवल इतना है कि आप जो है इस पेपर के संबंधित जितने भी आपको साइंस से संबंधित क्वेश्चन मिल जाए प्रीवियस ईयर का, उसको आप सॉल्व कीजिए, ठीक, ये आपके लिए लाभदायक होगा। चलिए, तो इसी प्रकार ये जो हमारा साइंस का सेशन जो चल रहा था टीईटी का, यहाँ पर कंप्लीट होता है, ठीक। ये हमारा अंतिम चैप्टर था, इसके बाद हमारा साइंस के वीडियोस नहीं आएंगे, लेकिन हम फिर आपसे आगे मिलेंगे, ठीक है, अगले वीडियो में, Competition Community के दूसरे वीडियोस में। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।